इस वकत मैं जम्मू के तवी ब्रिज के उपर हूँ और आप देख रहे हैं मेरे पीछे किस तरह से हमारी जम्मू कश्मीर पुलीस जो की 24-7 अलर्ट रहती है वो यहाँ पर पूरी तरह से अलर्ट नाका लगाये हुए है क्योंकि आप जानते हैं कुछ दिनों पहले नगरोटा में जो एक बड़ा इंकाउंटर हुआ जिसके अंदर चार दैशतगर्द चार पाकिस्तानी आतंक वादी जो मारेगे उसके बात से और उससे पहले भी बात करें तो हमारे सेक्यूरिटी फोर्सिस हमेशा से अलर्ट रहत उनकी पूरी चेकिंग की जा रही है और देखा जा रहा है कि कोई कोई बाहर से यहां की जो शांती को भंग करने की कोशिशों नहीं किर रहे हैं खास करके यह जो ट्रक ड्राइवर्स हैं खास करके इनकी गाड़ियों को जो है रोका जा रहा है और इनकी चेकिंग की जा रह हैं वो सभी आने जाने वारे लोगों से पूरी चेकिंग कर रहे हैं नाका लगाया हुआ है उन से पूछ रहे हैं और मैं लोगों से अपील भी करूंगा कि वो पूरी तरह से कॉपरेट करें अगर किसी तरह के लिए आपको चेकिंग के लिए रोका जाता है खास करके जब भी कहीं पे भी तो अपनी तरफ से पूरा आप समर्थन दें पुलीस का और चेकिंग के अंदर पूरा साथ दें ताकि जो हमारी जमुकश्मीर पुलीस है ये आप ही की सर्विस के लिए है और आप ये देख रहे हैं हमारे पुलीस कर्मी हर टाइम यहां पर अल जो पिछले दिनों जो एक बड़ा आतंकी हमला को सरंजाम देने के लिए चार आतंकवादी जो यहां पर घुसे थे उनको भी हमारी सुरक्षाबल और पुलीस त्वारा जो है उनको निस्तो नाबूत कर दिया गया और सबसे बड़ी बात ये है कि आज सामबा इलाके में भ पुरा बनाई गई थी ताकि यहां पर आतंकियों को भेजा जा सके जिसके उपरा पूरी शिनाकत चल रही है इसके इलावा सबसे बड़ी चीज है कि जमू कश्मीर के अंदर हालात खराब ना हो और हमारे सुरक्षाबल इसलिए हर टाइम 24 पर 7 यहां पर अलर्ट है और किस जार दैशतगर्दों को मोत के घाट उतारा उनको जहरनुम भेजा जिसके लिए सल्यूट के काबल है जम्मू कश्मीर पुलीस हमारी इंडियन आर्मी देखते नहीं जयके मीडिया आशीश कोली कहना है ने शोक्ष लोतराजी के साथ जयके मीडिया के लिए धन्यवाद जय के देखते हैं।